आप पहाड़ों पर घूमने का प्रोग्राम बना रहे हैं और अपनी गाड़ी से खुद ड्राइव करके आ रहे हैं तो कुछ सावधानियाँ रखें ताकि आपकी यात्रा सुखद हो। इसके बारे में आज हम आपको क्रम से कुछ सावधानियाँ हैं जिनको रख के अगर हम चलेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। सबसे बड़ा सवाल अक्सर लोग पूछते हैं कि क्या पहाड़ों पर अलग से कोई ड्राइविंग का स्किल होना चाहिए? स्किल नहीं, सावधानी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप शहर में गाड़ी चला रहे हैं और एक कुशल ड्राइवर हैं, अच्छे से अपनी गाड़ी चला रहे हैं तो यहाँ भी चला पाएँगे। केवल कुछ एक सावधानियाँ रखने की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ड्राइविंग के बेसिक रूल का पालन करना है कि गाड़ी हमें बाएँ हाथ पर चलानी है। पहाड़ों पर एक स्थिति होती है कि एक तरफ खाई होती है और दूसरी तरफ ऊँचा पहाड़ होता है, और अगर हम बाईं तरफ चल रहे हैं और उसी तरफ खाई है तो अक्सर हमारा मन करता है कि मैं किनारे से दूर हटकर चलूं और अगर कोई नहीं आ रहा है तो मैं दाहिनी तरफ क्यों ना गाड़ी चला लूँ। लेकिन ये बहुत रिस्की है, क्योंकि जैसे ही कोई मोड़ आएगा आपको कुछ आगे का नहीं दिखाई देगा और दुर्घटना हो सकती है। इसलिए हमेशा गाड़ी को बाईं तरफ ही चलाना है। देखिए जैसे ये मोड़ आ रहा है और हमें दूसरी तरफ से कुछ नहीं दिखाई देगा तो अचानक से गाड़ी सामने आ जाएगी। तो इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखें और गाड़ी को अपने बाईं तरफ ही चलाना है। खाई से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका टायर वहीं से चलेगा जहां आप चाहेंगे। और ये देखिए एक बैंड आ रहा है। अब इस समय अगर मैं बचाव करने के लिए दाहिनी तरफ चला जाता तो सामने से आ रही कोई गाड़ी मुझको टक्कर मार सकती थी, क्योंकि वो बिल्कुल ब्लाइंड कर्व होता है। तो इसका बचने का एक ही तरीका है, बाएं चलाएं। दूसरी चीज़ ये है कि जब भी हम गाड़ी चला रहे हों तो ध्यान में ये रखना है कि हमें चढ़ती हुई गाड़ी को साइड देनी है और जो गाड़ी उतर रही होगी वो हमें साइड देगी। कहीं रुकना है तो किनारे एक सेफ प्लेस देखकर ही हम गाड़ी को रोकेंगे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अगर आप गाड़ी चलाएंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। हमेशा चढ़ती गाड़ी को साइड मिलेगी। कहीं कहीं हमें बहुत सुंदर नज़ारे दिखाई देंगे और चलाते हुए मन भी करता है कि इनको हम देख लें जब घूमने आए हुए हैं, लेकिन ये बहुत ही दुर्घटनापूर्ण का कारण हम इनवाइट करेंगे दुर्घटनाओं को अगर ऐसा करते हैं। सेफ जगह देखकर आप गाड़ी रोक दीजिए, देखिए गाड़ी सड़क से बिल्कुल बची हुई हो और उसके बाद मज़े से नज़ारों को देखिए, फोटोग्राफी कीजिए, कुछ भी कीजिए। लेकिन चलती गाड़ी में अगर आप अपना ध्यान इधर उधर लगाएंगे तो दुर्घटनाएं हो सकती हैं, इससे बचना है। अब कहीं-कहीं हमें ऐसे जंगली जानवर भी मिलेंगे जो वहाँ दिख रहे होंगे, आप रुक कर उनका मज़ा लें और अगर आप देखें कि वो सड़क पार कर रहे हैं तो आप बेशक रुक जाएं। और इस बात को हमेशा ध्यान में रखें कि आप उनके घर में हैं, उनको प्रायोरिटी दीजिए, उनसे छेड़छाड़ ना करें।
अब कहीं आप जंगल में जा रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है और आपके मन में एडवेंचर आता है कि हम कोई किनारे जगह देखकर गाड़ी रोकते हैं और वहाँ कुछ कुकिंग कर लेते हैं, मैगी बनाएँ, कुछ बनाएँ, जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठा करें और कुछ पकाते हैं। जैसा आजकल आमतौर पे वो देखने को भी मिलता है कि लोग बाहर जाकर कैंपिंग करते हैं, लेकिन सड़क और जंगल कैंपिंग के लिए बिल्कुल उपयुक्त नहीं है। ऐसा कोई भी एडवेंचर ना करें। कैंपिंग के लिए बहुत सारी कैंपिंग साइट्स हैं, आप वहाँ जाएँ, वो लोग आपको गाइड करेंगे, क्योंकि जैसे ही आप जंगल में कुछ ज़रा सी भी आग जलाते हैं उसके फैलने का बहुत बड़ा खतरा है, जंगली जानवरों का भी खतरा है। इसलिए सड़क से सिर्फ यात्राएँ करें, कहीं किनारे सेफ जगह पर रुककर फोटोग्राफी करें और जंगलों के अंदर बिल्कुल मत जाएं। तो इस तरह आप यहाँ पर घूमने के लिए अपनी गाड़ी से आने का प्रोग्राम बना सकते हैं। और समराइज कर दूं कि सिर्फ आधी सड़क आपकी है, ये मानकर चले। हमेशा गाड़ी को बाएं रखें, चाहे दाहिनी तरफ कोई ट्रैफिक है नहीं है, चाहे खाली हो। जहाँ तक बाईं तरफ खाई होने का सवाल है तो आपकी गाड़ी तो वहीं से चलेगी जहाँ से आप उसको चलाएंगे, तो इसलिए उससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है।